जय हिंद। बिहार पुलिस मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में कांस्टेबल के 365 सीट की बम्पर वैकेंसीज आई है। सभी डिटेल्स अगले तीन से चार मिनट में हम आपसे डिस्कस करेंगे, चाहे इसकी चयन प्रक्रिया हो, योग्यता हो, Syllabus हो, एग्जाम पैटर्न हो, मेडिकल टेस्ट में क्या होगा, फिजिकल एग्जामिनेशन में आपके क्या मापदंड हैं, A to Z information, apply कैसे करें, एप्लीकेशन फ़ी क्या है, Salary आपको कितनी मिलेगी। Syllabus में हमने सभी सब्जेक्ट के Syllabus को डिस्कस किया है। इस वीडियो को आपको अंत तक देखना बहुत आवश्यक है, क्योंकि आपके सभी प्रश्नों को उत्तर जो इस वैकेंसी से संबंधित है इस वीडियो में मिल जाएगा। अब आइए बिना देरी किए हुए सबसे पहले हम जॉब डिटेल्स को समझ लेते हैं। तो जो एग्जाम आपका कंडक्ट करेगी वो है Central Selection Board of Constable यानी CSBC। जिस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज है वह है मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग बिहार। आपके पोस्ट का नाम होगा prohibition constable. Total number of vacancies 365 है। आपका एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन होगा। अब हम कैटेगरी वाइज वैकेंसी की बात करें तो जनरल के लिए 126 वैकेंसीज है, जिसमें महिलाओं के लिए 41 वैकेंसीज है। जैसा कि आपको पता है कि फीमेल कैंडिडेट को 35% का रिजर्वेशन उपलब्ध है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए 29 वैकेंसीज है, यानी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन। अनुसूचित जाति के लिए 88 वैकेंसीज है, अनुसूचित जनजाति के लिए 6 वैकेंसीज है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए बेरासी वैकेंसीज है, पिछड़ा वर्ग के लिए 21 वैकेंसीज है और पिछड़े वर्गों के महिलाओं के लिए 13 वैकेंसीज है। बिहार पुलिस कांस्टेबल के इस पोस्ट के लिए जो पे स्केल है काफ़ी अट्रैक्टिव है। पे लेवल थ्री की Salary आपको मिलेगी, जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से तिरपन हज़ार रुपया प्रति माह तक की Salary आपको दी जाएगी। अब हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। अप्लाई करने के लिए अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं, बैकवर्ड क्लास हैं, इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन है और अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो छः सौ पचहत्तर रुपये का एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा। वहीं शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और फीमेल कैंडिडेट अगर आप बिहार के हैं तो आपको एक सौ अस्सी रुपये का एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा। बिहार पुलिस कांस्टेबल के इस पोस्ट के लिए चयन प्रक्रिया यानी Selection Process की बात करें तो इसके मुख्य चार चरण हैं। सबसे पहले आपको लिखित परीक्षा यानी रिटन एग्जाम देना होगा। उसके बाद आपका शारीरिक योग्यता यानी पीएमटी होगा, फिर आपका PET यानी फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट दक्षता परीक्षा होगा, उसके बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा, फिर आपका नाम मेरिट लिस्ट में आएगा, आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा और आप एज ए बिहार पुलिस में कांस्टेबल के पोस्ट पे ज्वाइन कर पाएंगे। बिहार पुलिस कांस्टेबल के Eligibility क्राइटेरिया में एज लिमिट की बात करें तो आपका एज 1 जनवरी 2021 इक्कीस से काउंट होगा। सभी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए जो मिनिमम एज है वो 18 साल है, वहीं मैक्सिमम एज जनरल के लिए 25 साल, बीसी और ईबीसी मेल के लिए 27 साल, ओबीसी और ईबीसी फीमेल के लिए 28 साल और schedule caste schedule tribe male और फीमेल कैंडिडेट के लिए 30 साल का है। बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए जो शैक्षणिक योग्यता चाहिए वो इंटरमीडिएट यानी क्लास ट्वेल्थ है, किसी भी स्ट्रीम में किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से। बिहार पुलिस कांस्टेबल के रिटन एग्जाम के पैटर्न की बात करें तो इसमें 100 प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, 100 मार्क्स के होंगे, जिसके लिए आपको दो घंटे का समय होगा। प्रश्न आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में पूछे जाएंगे। एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन होगा, यानी ओएमआर शीट पे आपको एग्ज़ाम देने होंगे। आपके प्रश्न इंग्लिश, हिंदी, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर से 50 प्रश्न होंगे, 50 मार्क्स के होंगे। वहीं physics, chemistry, biology, history, polity, geography, mathematics, economics, इस सभी सब्जेक्ट में से कोई दो सब्जेक्ट जो आप सेलेक्ट करेंगे उससे 25-25 प्रश्न 50 मार्क्स के आपसे पूछे जाएंगे। यहाँ आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है कि इस एग्जाम में पास होने के लिए 30% मार्क्स लाना अनिवार्य है, तभी आपको अगले चरण के लिए बुलाया जाएगा। लिखित परीक्षा क्वालिफाइंग है। पीएमटी यानी फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट की बात करें तो जनरल और बैकवर्ड क्लास के मेल कैंडिडेट का एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना अनिवार्य है। एसबीसी मेल के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर, वहीं शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के मेल के लिए 160 सेंटीमीटर का हाइट होना अनिवार्य है। फीमेल कैंडिडेट सभी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए 155 सेंटीमीटर का हाइट होना अनिवार्य है। चेस्ट जनरल और ईबीसी के लिए इक्यासी सेंटीमीटर और एक्सपेंडेड चेस्ट छियासी सेंटीमीटर। वहीं शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब गोरखा के लिए अनएक्सपेंडेड जो है उनासी सेंटीमीटर और एक्सपेंडेड चौरासी सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। बिहार पुलिस कांस्टेबल के फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट की बात करें तो रेस 50 मार्क्स का होगा। मेल कैंडिडेट को 1.6 किलोमीटर का रेस 6 मिनट में पूरे करने होंगे। वहीं फीमेल कैंडिडेट को 1 किलोमीटर का रेस 6 मिनट में पूरा करना होगा। अगर आप अपना रेस कम समय में पूरे करेंगे तो आपको अधिक मार्क्स मिलेंगे, जिसका डिटेल आपको स्क्रीन पे दिया हुआ है। फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट में हाई जंप 25 मार्क्स का और शॉर्ट पुट भी 25 मार्क्स का होगा, जिसके सभी डिटेल्स आपको स्क्रीन पे दिया हुआ है। मेल कैंडिडेट का मिनिमम 4 फीट और फीमेल कैंडिडेट का 3 फीट हाई जंप होना अनिवार्य है। वहीं शॉर्ट पुट मेल कैंडिडेट को 16 पाउंड का गोला कम से कम 16 फीट फेंकना अनिवार्य है। फीमेल कैंडिडेट को 12 पाउंड का गोला कम से कम 10 फीट फेंकना अनिवार्य है। इसके भी मार्क्स डिटेल आपको स्क्रीन पे दिया हुआ है। Syllabus की बात करें तो हिंदी में आपके प्रश्न अलंकार, रस, पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, समास, संधियां, तत्सम एवं तद्भव, अनेकार्थी शब्द, लोकोक्तियां एवं मुहावरे, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, वाक्य संशोधन, लिंग वचन कारक, काल वर्तनी, त्रुटि से संबंधित आपके प्रश्न पूछे जाएंगे।
क्लास टेंथ लेवल का हिंदी व्याकरण बहुत अच्छे से पढ़ें, इसी से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। अब हम बात करते हैं इंग्लिश के Syllabus का। तो स्क्रीन पे दिए हुए सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे से पढ़ें, इंग्लिश ग्रामर बहुत अच्छे से पढ़ें, उसी से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। ज्योग्राफी के Syllabus में आपके प्रश्न fundamentals of physical geography, fundamentals of human geography जिसमें पीपल, ह्यूमन एक्टिविटीज से प्रश्न होंगे। Indian geography, introduction, physical aspects and drainage system से प्रश्न होंगे। इकोनॉमिक ज्योग्राफी में रिसोर्सेज, मैन एंड इन्वायरमेंट से आपके प्रश्न होंगे। पॉलिटिकल साइंस में आपके प्रश्न concepts of politics, key concepts, union executive, state, electoral system in India. बाकी का टॉपिक स्क्रीन पे दिया हुआ है, दिए हुए सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे से पढ़ें। इकोनॉमिक्स में आपके प्रश्न introduction of economics, introductory micro economics, introduction, customer behaviour एवं डिमांड। बाकी का जो टॉपिक है वो स्क्रीन पे दिया हुआ है। इस सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे से पढ़ें, क्लास टेंथ लेवल के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। हिस्ट्री के सभी टॉपिक्स आपको स्क्रीन पे दिया हुआ है, इस सभी टॉपिक्स को बहुत अच्छे से पढ़ें, क्लास टेंथ लेवल के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे हिस्ट्री में भी। साइंस में भी आपके क्लास टेंथ लेवल के प्रश्न पूछे जाएंगे। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो कि क्लास टेंथ लेवल का है उसको बहुत अच्छे से पढ़ें, और ये जो दिया हुआ फिजिक्स के टॉपिक्स हैं इसको बहुत अच्छे से पढ़ें, इसी से आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। बिहार पुलिस कांस्टेबल के इस पोस्ट को आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको official website C S B C dot B I H dot N I C dot in पर जाएँ, वहाँ पे notification को डाउनलोड करें, उसको बहुत अच्छे से पढ़ें। पढ़ने के बाद वहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का लिंक होगा, उसको क्लिक करें। क्लिक करने के बाद जो रजिस्ट्रेशन करें, लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद अपने नेसेसरी डिटेल्स को भरें, फोटो सिग्नेचर अपलोड करें, फी पेमेंट करें, प्रीव्यू करें, फिर सबमिट करें। सबमिट करने के बाद पीडीएफ सेव करके जरूर रखें फ्यूचर यूज के लिए। फॉर्म भरने की जो अंतिम तिथि है वो 18 जनवरी 2022 है।